है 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 आज हम क्लास करेंगे जो एक अपने आप बहुत इजी टोपिक है जो एक बार आपको यह किवल ज्यादा से ज्यादा हाडली 30 मिनट की क्लास है इसको करने के बाद मेरे को नहीं लगता है कि कोई भी इस टोपिक से रिलेटीड कि आप नहीं कर पाओगे वाले पीक है या हम और सकते हैं बोनिस मार्क्स वाले टोपिक से जिसमें कुछ भी नहीं है लेकिन फिर भी बहुत सारे लोग इसको गलत करके आज आते हैं, एक चोटी सी गलतियों के कारण, तो उसी टोपिक को आज हम डिसकर्श करेंगे उस टोपिक का नाम है Rectification of Error Rectification of Error जो अपने आप में एक छोटा सा टोपिक है और इससे questions हमेशा put out raise किये जाते हैं और लगबग 90% लोग इसको गलत करके आ जाते हैं अब यह पता नहीं गलत क्यों करके आते हैं या तो आप पढ़ाई नहीं करते हैं या फिर आपका concepts के लिए नहीं है या फिर कहने का मतलब आपने देखानी होगा तो वही बात है कि जो एक छोटा सा टोपिक है आपको यह hardly जादर से जाद है थर्टी टू फॉर्टी मिनट्स की वीडियो होगी क्लास होगी इसमें आप से मसे की उस रिलेटिड करवाए जाएंगे तो उससे आपको आइडिया लग जाएगा कि हमें क्रिस्टन को कैसे टैकल करना है तो हम स्टार्ट करते हैं रेक्तिफिकेशन उर्र ट श्रक तरट हम स्टार्ट करते हैं रेक्तिफिकेशन और पहला क्योशन हमारे पास गीवन है वेज्ज पेड़ टू सुरेश, वेज्ज पेड़ टू सुरेश, 1000 विल बी डेबिटेट टू, तो कहां पे डेबिट होगा, तो हमारी एंटरी क्या बनेगी, इसकी एंटरी हमारी बढ़ने चीके, वेज्ज अकाउंट टेफेट टू सुरेश अकाउंट, यह होनिछी यह तो इसमें wages अक्टं क्या हो रहा है debit हो रहा है तो debit इसमें क्या हो रहा है Wismate keciu क्या हो रहा है debit हो रहा है तो right answer गोल ज़ीदा A Wismate falta to the Pause So a account हमाएक हमारा कोना debit हो во puisque countries next says Vismate. विजवीज को पैसा दिया गया है for construction of building Building क कशन्यक्प्षन के लिए तो हमारे जो जर्नरल एंट्रीब बनेगी वो क्या एंट्रीबनेगी building अकाउंट debit to क्या बनेगी entry एंट्री बताओ building account debit to cash account pay कर दिया paid का मतलब यहां पे है cash दे दिया building बनाने के लिए wages दी गई है किसको आरून को किसके लिए construction और building तो हमारे entry क्या बनेगी building account debit to अब इसमें पूछा है डेबिट क्या होगा अरुन होगा बिल्डिंग होगी वेजिज होगी यह कैपिटल होगी तो आंसर विल बीदा बिल्डिंग अकाउंट विल बीदा डेबिटेट नेक्स्ट है रुपीज 500 पेड़ डेबिटेट तो अब इसकी एंट्री यह तो हम कंस्ट्रक्शन कर ले थे अब यहाँ पे बिल्डिंग का रिपेर कर रहे है तब इसकी एंट्री हमारी क्या बनेगी रिपेर अकाउंट डेबिट तो कैसे अकाउंट और यहाँ पे डेबिट पूछा है कौन सा होगा रिपेर अकाउंट होगा मसिनरी होगा वेजिज होगा या घंसयाम होगा तो यहाँ पे अब क्या अकाउंट डेबिट होगा रिपेर अकाउंट विल बी डेबिटेड तो आंट्री हमारी क्या बनेगी रिपेर अकाउंट डेबिट टू कैस अकाउं नेक्स्ट है हमारा Wages paid to Mohan Wages paid to Mohan Overhelving of old machinery purchased Will be debited to तो debit क्या होगा तो इसकी entry हमारी क्या बनेगे Machinery account debit to cash account तो अब ये देख लिजे का debit कौन सा account हो रहा है Machinery account क्या हो रहा है Debit हो रहा है तो what will be the right answer Machinery account debit तो next question 5th question क्या बोलना है Rs. 50,000 sale of an old car पैसा मिला है क्या चीज़ बेच करके Old car बेच करके पैसा मिला है तो क्या entry बनेगी Entry क्या बनेगी Cash account debit to car Yes या No Cash account debit to car तो इसमें credit में पूछा क्या होगा Sales account होगा Capital account होगा Car account होगा Drawing account होगा तो एंट्री हमारी क्या बनेगी है Cash account debit to car account Clear है बात अब कुछ लोग बोल रहे हैं Sir कि आप पूरा topic को explain कर दीजी अब हमारे पास इतना time नहीं है कि आप के लिए पूरा topic explain किये जाए और उसके बाद MCQ करवाएजी अब किवल इतना time बचा है जो आपको topics आते हैं उसके जादे से जादे आपको questions लगाने है और कुछ हैसे होते कि topics नहीं करते हैं MCQs लगाने से भी उनका topics क्या होता है automatically clear हो जाता है तो अब हमारे पास इतना sufficient time नहीं है कि topic करवाएज उसके बाद MCQs करवाएज तो उसके लिए मैं तहद दिल से माफी चाता हूँ कैसा भी possible नहीं है कि एक दो students के लिए पूरी class ली जाएज उसके बाद उनके MCQs करवाएज तो ऐसे हमारा syllabus क्या है cover-up नहीं होगा और हमारे practice भी नहीं हो पाएगी next six question क्या बोल ला है goods worth 2000 given away at charity should be credited to goods given away 2000 given away at charity तो credited क्या होगा charity account, sales account, drawings account ये purchase account तो इसकी entry क्या बनेगी charity account debit to purchase account तो credit क्या हो रहा है purchase account क्या हो रहा है credit हो रहा है तो इसका मतलब हम ये मानते है कि जितना suppose हमने 10,000 का समान purchase किया था कितने का समान purchase किया था 10,000 रुपेज का समान purchase किया था उसमें से 2000 का समान हमने दान में दे दिया है जिस charity दे दिया तो हम यह मानते हैं कि हमने इतने का समान कम खरीदा था, जब खरीदा था तो purchase account हमने क्या किया था, debit जब कम करना होगा तो purchase account को क्या कर देंगे हम, credit, तो entry इसकी क्या बनेगी, charity account debit to purchase account, clear है बात, next question हमार देख रूपीज 5,000 paid as rent for residential building of house proprietor were debited to rent account, कितना 500, in rectification of error, drawings should be debited, तो कितना होना चाहिए, तो rectify entry में कितना होगा वो हमें बताना है, 5000 होगा, 4,500 होगा, या 500 होगा, या 5,500 होगा, तो answer क्या होगा, 5000 will be the right answer, clear है बात, next हमारा 8th question क्या बोल रहा है, salary paid to RAM, salary pay किया है, RAM को work credited to salary account, salary account में credit कर दिया, जब हमने salary pay किया होगा, तब country बनाई होगी, salary account debit to, RAM account, sorry cash account कितना, 3000, work credited to salary account में हमने कितना लिख दिया, 300, in rectifying salary account will be debited, तो rectify जब हम करेंगे salary account, तो कितना लिखा जाएगा, उसमें ये हमें बताना है, भई entry हमारी बननी चाहिए थे, salary account debit to RAM account, clear है बात, लेकिन salary account को हमने क्या कर दिया, credit कर दिया, भई entry हमारी थी, salary account debit to RAM, cash account, कितना था, 3000, अब क्या कर दिया, हमने credit कर दिया, किसको salary account को, तो इसका मतलब salary account debit होना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर हमने क्या कर दिया, credit कर दिया, कितने से, 300 रुपीस है, तो rectifying entry क्या बनेगे, तो rectifying हमारे सही entry बननी चाहिए थे, salary account debit to cash account, लेकिन बनी ही नहीं, क्योंकि salary account को, तो हमने क्या कर दिया, credit कर दिया, तो इसका मतलब salary account 3000 तो होनी चाहिए थी, और यह 300 रुपीस कम हो गई, तो इसका मतलब total salary account अब कितने से rectify होगी, 3300 से, तो answer कितना होगा, 3300 will be the right answer, clear है बात, next question देखो, next question क्या बोले है, after closing accounts, one-sided error is rectified, सब close account बंद करने के बाद, एक sided error पता चली है, through drawings account, suspense account, capital account, profit and loss account, तो किस से पता चलेगी वो, तो suspense account से पता चलेगी, और हम उसको rectify कर सकते हैं, किस से, suspense account से जो हमारे गलती पता चली है, एक sided error है, तो उसको हम rectify करेंगे, सुधाने के, कौन सा account open करके, suspense account open करके, clear है बात, next है, which of the following is the one-sided error, one-sided error कौन सी है, subsidiary books under cost, undercast, omission of posting to an account, भई, subsidiary books में कम लिखा गया था, इसका मलें कि सभी में कम लिखा गया है, entry, omission, posting करना चूट गया, तो इसका मतलब तो एक side ही कहा, दोनों side में लिखा ही नहीं होगा हमने, तो उसके बाद, posting to wrong side of an account, गलत account में लिख दिया है, या all of the above, तो इसका answer क्या होगा, what will be the right answer, तो answer क्या होगा, इसका, D will be the right answer, भई, wrong account में लिखा है, वो भी ठीक है बाद, और उसके बाद हमारा क्या है, one-sided error है, subsidiary books undercast है, omission है, of posting an account, एक account में लिखना चूट गया, तो एक ही तो account में लिखना चूटा है, तो all of the above is the right option, next आवारा है, credit sale of to महेश कितने का है, 8000 का, were recorded in sales 800 रुपए, भई, हमारी entry क्या बननी चाहिए, पहले तो सबसे पहले एक चीज़ में आपको बता देता हूँ, यह देखो, entry हमारी क्या बननी चीओ थी, question में बोला है credit sale to महेश, तो हमारी entry क्या बननी चीओ थी, महेश अकाउट debit, महेश अकाउट debit to sales account, यह हमारी entry बननी चीओ थी, कितने से, 8000 से, यह हमारी right entry होनी चाहिये थी, right entry, चीज मैस अकाउंट डैबिट और रिकोड़ीड एड़ इन एडशू इन सेड़्स बुक्सेल्स में हमारा क्या लिग दिया एड़ थाउजन तो एंट्री हमने क्या कर दी महेस अकाउंट डैबिट तू सेल्स अकाउंट आठ सो रुपई रिस अब देटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटे 200 विल विदा राइट आंसर के लिए रहे बात कोई डाउट इसमें कोई डाउट हो पूछ सकते हूं कि वहाँ एक बात और अब भी इससे पहले जो क्लास करवाई थी रिजर्स और प्रोविजन्स लास्ट ट्वन्टी फॉर्थ सैद क्योशन था उसका डी राइट ओप्शन सही है मेरको उमीद नहीं थी कि आप लोग लास्ट क्योशन तक क्लासिस को देख रहे हो और उसको कितन जी बहुत अच्छा लगा मतलब एक तरीकी से कहने का मतलब ना मैं ब्यान नहीं कर सकता है कि मेरको ऐसा उमीद नहीं था कि आप लोग इतनी लास्ट तक वीडियो देख रहे होंगे इतने क्योशन साप लोग देख रहे होंगे कि ट्वन्टी फॉर्थ है रहा है जो क्या हो जाते हैं तो उस चक्कर में वह हो गया लेकिन आप सब्सक्राइब कर पाएंगे अगर वीडियो और आपको क्रेंस अच्छे लग रहे हो तो प्लीज लाइक करिए शेयर करिए सब्सक्राइब करिए चैनल को तो हम हम चलते हैं क्वेल्थ क्योशन पे ग्रेडिट सेल हो राम क्रेडिट सेल किया है राम को 1000 का वर्रिकोड़ीट 12,000 यह तो उलटाई कर दिया इसने उलटाई कर दिया तो उलटाइ से देखेंगे हम देखो क्या है credit sale to ram ram को समान बेज दिया बेज दिया तो हम एंटरी कर देंगे क्या चीज राम account debit to sales account यह एंटरी कर देंगे कितने से किया हैएज इसने वन थाउजंड का समान बेज दिया, तो वन थाउजंड का कर देंगे लेकिन क्या कर दिया RAM अकाउंट डेटट तू सेल्स कर दिया इसने 1200 रूवज से कितने से कर दिया 12 से बैइ адरक चिए था हमारा 1000 से कर दिया 1200 से तो कम करेंगे Johan z अक्षार करना चीए तो 1000 यह और कर दिया 1200 तो इसमें पूछा क्या है कि सेल्स बुक है इन राम अकाउंट क्या होगा राम अकाउंट क्या होगा क्रेडिट होगा कितने से 200 रुपए से तो राइट आंसर विल बीदा क्वेल्थ का बी कि लिए रहा बात नेक्स्ट है ग्रेडिट पर्चेज ओफ फ्रों एक से कितने का 4000 का वर रिकोडिन इन परचेज बुक में लिख दिया कितने का 400 का रेक्टिफाइग का एंटरी कितना लिखा जाएगा बैपरचेज अकाउंट 400 से करना था लिख दिया 400 तो कितने से और करेंगे 4000 रूपए से कितने से करेंगे 3700 कितने से तरा के क्रेडिट परचेज तो हमने क्या एंटि मरा इंटरी तो इंटरी ऐग लिख दिया हमने 400 से तो एंट्री क्या होगी और क्रेडिट किया जाएगा एक्स का अकाउंट कितने से 3600 रुपए से तो आंसर विदा 13 का डी किलियर है बात सेम वैसे हैं करके देख लें कोई डाउट हो तो फिर दबार या पूछ सकते हैं क्रेडिट परचेज ओफ वाई फ् परचेज बूख 6066 आप से ज्यादा क्या रुपए से हम कम करेंगे इसम्हाइए का पूछा है तो वाई आप वोचाहर क्या हो जाएगा डैबिट हो जाएगा कितने से 600 रुपए से तो आंसर विदा एक होगा क्रेडिट होगा एक तो डैबिट होगा तो आंसर कितना होगा डेबिट बाई दा 600 रुपीज क्लियर है बात लेक्स देखो हमारे क्या बोले 15th क्रेडिट शेल टू रगु रगु गो उधार समान बेचा है तो हमने एंट्री क्या बनाई होगी वर रिकोर्डिड इन पर्चीज बूग भाई देखो उधार बेचा है इसमान किसको रगु गो था एंट्री हमने कर लिए क्या करियोगी रगु अकॉंट ड़ क्या लिक्तिप्व लेकिन रचैज बूक में किसमें कर दी फर्चेज बूख में क्या एंट्री कर दी पर्चैज पर्चेज अकाउंट डैबिट टू रगू कितने से 10,000 रुपीज से तो अब बताओ डैबिट अकाउंट कितने से होगा अब इसमें पूछा है डैबिट अकाउंट कितने से होगा 10,000 से 20,000 से क्राइबिट कितने से 20,000 से तो इसमें पूछा क्या है रगू आकाउंट का पूछा उसने डैबिट कितने से होगा लेकिन यह तो उल्टा वापिस नीचर लेकर के चलागे 10,000 माइनस में गया तो माइनस में जाने के लिए प्लस 10,000 करेंगे फिर प्लस 10,000 करेंगे तब हमारा 10,000 आएगा तो उसको बराबर लाने के लिए हम क्या करेंगे तो दोनों को मिला देंगे तो हमारा एंट्री क्या बनेगी राम अकाउंट डेट टू शेल्स अकाउंट 20,000 रुपीच नेक्स हमारा क्योश्ण देग ना ग्रेड़िट शेल्ट टू राम 5000 वर रिकोड़ेंट इन पर्चेस बुक 500 लिखी है तो इन रेक्टिफाइग श्याम अकाउंट क्या होगा श्याम अकाउंट क्या होगा डेबिट होगा डेबिट होगा लेकिन कितने से होगा 5500 से तो 16 का अंसर कितना हैगा 5500 विल विदा राइट आंसर नेक्स है गुट्स पर्चेस फ्रोम गनेश गनेश से समान खरीदा है कितने का 4000 का वर रिकोड़ेंट इन सेल्स बुक सेल्स बुक में लिख दिया ऐजे 5000 पाच जार लिखा है तो रेक्टिफाइग एंट्री गने अजीद वर रिकोड़ Buenos-vous एंट एनु बनाजिए और इसको दिखा दिता रहूं क्या पूछ आया इसमें देखो से टृत इतिन केुंषं में गोड़ें टुञंग में वापिस दिया हुआ था कैंटिफा एंट्री गरिए ओगी कितने का समान ता 2000 रुपीज का तो हमने entry बना दी Ajit account debit to purchase return किलियर है बात Next हमारा पूछा है लिख दिया हमने sales return book में sales return book में जब हमने entry करी होगी तो क्या entry करी होगी sales return account debit to Ajit कितने से लिख दिया था 2000 रुपीज कितने से 200 से और इसने पूछा किसका है Ajit account rectifying entry बताने Ajit कि Ajit हमारा होना चीए था debit 2000 से लेकिन Ajit हमारा credit ही हो गया बलकि debit तो नहीं हुआ debit नहीं हुआ तो debit करेंगे कितने से 2000 से प्लस लेकिन यह हमारा credit भी हो गया तो Ajit account हमारा debit होगा कितने से 2200 रुपीज से तो right answer क्या होगा debited 2200 रुपीज विल विदा right answer next goods returned from Vivek were recorded in purchase return book by goods returned किया है किसने from Vivek से goods returned from Vivek Vivek ने goods return कर दिया लेकिन वो लिख दिया purchase return book में 12,000 तो rectifying entry क्या करेंगे Vivek के तो यह आप बताओगे debit करेंगे 2000 या credit करेंगे 2000 देट करेंगे 22,000 या credit करेंगे 22,000 तो answer क्या होगा इसका credited by the 22,000 will be the right answer next which of the following error will be rectified through this suspense account कौनशी error इसमें से ठीक की जाएगी suspense account से sales return by Preeti 1000 not recorded sales return by Preeti 1000 recorded as 100 sales return 1000 recorded as purchase return book sales return book was undercast तो कौन सी ठीक की जाएगी suspense account से तो suspense account से कौन से ठीक की जाएगी sales return book undercast है 1000 से क्या है 1000 से undercast है कम है तो उसको ठीक किया जाएगा किस से suspense account से नेक्स्ट अमारे question देखो sold goods to 4 4 को समान बेता है 2700 का बट वाज रिकोड़िट चारू अकाउंट चारू के अकाउंट में हमने कितना लिख दिया 7200 कितने से क्रेडिट होगा तो यह एंट्री हमने करी होगी तो चारू अकाउंट कितने से 2700 से यही करी होगी लेकिन हमने चारू का अकाउंट में कितना लिख दिया चारू to sales कितना 7200 रुपै और लेकिन इसके में सही लिखा है हमने तो चारू का अकाउंट हमारा शताइस तो से क्या होना चाहिए था Debit होना चाहिए था लेकिन कर दिया कितने हमने 3200 से मत्ल़ कितना जादा कर दिया कैदना जादा कर दिया 7200 minus 2700 क्या कर देंगे minus कर देंगे तो उतने से हमने क्या कर दिया उसका account ज्यादा debit कर दिया उतना ज्यादा debit कर दिया clear है बात तो इसका मतलग कि कितने से ज्यादा debit कर दिया 4,500 से ज्यादा debit कर दिया तो उसको ठेक करने के लिए हम क्या करेंगे credit करेंगे कितने amount से 4,500 से that will be the right answer clear है बात next question देखो झाल नेक्स्ट क्योशन क्या बोला है जोल्ड गूट्स टू चारू चारू को समान बेचा है जोल्ड गूट्स टू चारू कितने का 2700 रुपए का समान बेचा है चारू को बट रिकोर्डेड 2200 रुपए कितना लिख दिया 2200 रुपए टू क्रेडिटू चारू को कर दिया 7200 तो चारू का अकाउंट डेबिट किया जाएगा कितने से यह आपको बताना है तो मलत करना कितने से था 2700 से कर दिया कितने से झाल-टो तो इसका मतलब कि हमने एंट्री करी होगे क्या चारू अकाउंट डाइबिट टू शेल्स क्या एंट्री करी होगे चारू अकाउंट डाइबिट टू शेल्स एक सेगंड उखना तो इसका मतलब तो हमने एंट्री क्या करीगी शोल्ड गूड्स टू चारू के एंट्री करी होगे क्या चारू अकाउंट डाइबिट टू शेल्स कितने से 2700 रुपे से लेकिन चारू का अकाउंट हमने क्या कर दिया क्रेडिट कर दिया और शेल्स अकाउंट भी हमने क्रेड आजार नोसों रुपई से क्या करना पड़ेगा हमना उसका अकांट dhabit करना पड़ेगा तो एक Good आराय तो सचो क्शु नेग्सक्सी देखना क्या है ऐसे च्राइडिट इस टू दिनेज क्राइड़ीट्स entsprechend चुछ सको का nutrifying entry suspense account will be suspense account क्या होगा तो हमारी entry क्या बननी चीह थी हमारी entry बननी चीह है क्या चीज credit शेल किया है तो हमारी entry बनने चीह है carrying दिने इस अकाउंट डैवित टू शेल्स अकॉंट कितने से चालीश रुमारी सिरबल एक्षा रुपर से लेकिन हमने entry कहैं बना दिवेस account डेबिट थूयल से इतने से 4000 से इसका मतलब कि हमारा दिनेस अकाउंट Sen Sen어도 लृकिन इतने से teacher कि रुख़ा है लेक। इसको हम डेबिट करेंगे लेकिन इसमें पूछा कि सच का कितने से तो right answer will be the 36,000 से क्या होना चीए credit क्योंकि entry बनेगी हमारी दिनेस अकाउंट debit तू दिवेस दिनेस हमारा 40 ग्राद से debit होना चीए था दिवेस हमारा गलती से debit हो गया तो उसको credit करेंगे और बदले में क्या खोल देंगे to suspense account 36,000 तो suspense account हमारा credit हुआ है कितने से 36,000 विल दो लेखो credit purchase from Mohan Mohan से हमें credit खरीदा है वर पोस्टिट टू debit गोफ रोहन अकाउंट में 6,600 तो rectifying entry of suspense account suspense account के rectify entry क्या की जाएगी तो वो आपने बताना है सेम 23 की तरह है तो answer इसका कितना होगा 24 का debited by the 12,600 विल विल विदा राइट answer नेक्स है goods return to राजू राजू को हमने समान वापिस कर दिया इसका मला हमने समान खरीदा होगा तो वह वापिस कर दिया तो हम यह हमारे लिए क्या बनिया परचेज रिटर्न तो एंट्री करी होगा हमने राजू अकाउंट डेबिट टू परचेज अकाउंट लेकिन वह हम तो सस्पेंस अकाउंट हमारा कितना होगा 9000 विल वी दा राइट आंस्वर कैल्कुलेशन आपको करने हैं सेम क्योशन नंबर 23 कि तरह हैं नेक्स्ट ट्वंटी सिक्स एन अमांट ओफ 8400 फैंड टू रिपेर रखोंट वह एंट्री बननी चीए थी हमने क्या चीज़ बिल्डिंग अकाउंट में क्या करना था एक्स्टेंशन किया तो बिल्डिंग अकाउंट हमारा क्या होना चीए था डेबिट होना चीए था लेकिन वह कर दिया किसमें अकाउंट को लेंगे तो कितना होगा तीन अजार चैसो रूपए तो आंसर कितना बनेगा तो ए विल वी दा राइट आंसर किलियर है बात 8,460 से डेबिट होना चाहिए था लेकिन हमने 4,860 से गलत रिपेर में कर दिया तो उसको क्रेड करेंगे और बदले में क्या कोल देंगे 3700 रुपए 3,600 से हम suspense अकाउंट क्या हो जाएगा हमारा क्रेडिट हो जाएगा नेक्स्ट हमारे देखते है क्योशन क्या बोला है एन अमाउंट 5,000 रिसीवड फ्रों एक्स पोस्टिट टू वाई अकाउंट एक्स से लिया था लेकिन लिख दिया वाई अकाउंट में इंटरेक्टिफाइंग डैस अकाउंट विल बी डैबिटीड तो क्या अकाउंट खुल जाएगा तो हमारे सिंपल सी बात है है य ही हमारा इकाउंट करें और बदले में क्या कॉलेंगे से तो sie will you the right answer नेक्स्ट ट्वंटी एट्ट ट्वंटी एंसे क्या बोलें देखो कि अजिएप के एक आपके बोलें सेल्स 7600 टो असोग आसोग को समान बेचा है कितनेगा 7600 होगा लेकिन credited to his account उसके account में credit किया है कितना 6700 rectifying entry of asok asok की rectifying entry कितनी बनेगी बहिए entry हमारी बननी चीए ते asok account debit to sales account लेकिन उसका account तो हमने credit ही कर दिया बस 7600 से तो ये और उसका account credit कर दिया तो फिर दबारी हम इसको debit करेंगे तो कितने से debit किया जाएगा तो debit किया जाएगा 612 300 तो 14300 से क्या किया जाएगा debit किया जाएगा तो 28 का D will be the right answer next हमारा है a discount 7500 allowed to customer has been posted to a discount . दिये साथ जार पांश होगी लेकिन उसके account में हमने लिख दी 5700 तो क्या entry बनाएगी but discount दिये कितने की 7500 होगी लेकिन उसका अकाउंट को has been posted उसके account में हमने लिख दी 5,570 गज़र नोगा तो क्या होगा customer fan तो राइट आंसर क्या होगा हमारा सस्मेंस अकाउंट डेट टू कस्टमर कितना 180 रूपीज के लिए अगश्ट क्योशन देखो क्रैडिट पर्चेज और 5000 वाज पास्त्रो सेल्स बूक्त 我知道 credit पर्चेज किया था तो हमारी एंटरी बनना लाइट्ट है तो क्रेइटर लेकिन वह लग दिया किसमें शेल्स बूक में तो rectifying entry क्या करेंगे purchase account debit, sales account debit to suspense account, utiliser account, purchase account sales account, personal account personal account, purchase account sales account, तो right answer इसका कितना होगा, इसका right आणसर इसका right answer will be the purchase account debit होना चाहे था, नहीं हो, sales account गलती से हो गया तो उसको फिर्द बादी ठीक करेंगे to personal account कितना 1000 rupees will be the right answer. नेक्स्ट है हमारे कुशन क्या बोला है इन पर्चेज ओव इन पर्चेज बुक टोटल पेज नंबर 15 वाच केरीड फोरवर्ड टू पेज नंबर 16 टोटल बुक का पेज नंबर 14 का आगे लेकर के आगया हम पेज नंबर 16 पे एस एक लाख बाववन अजार था इनसेट हमने कर दिया एक लाख पचिस जार एन टोटल पेज नंबर 20 वाच केरीड फोरवर्ड टू पेज नंबर 21 20 नंबर का किसच पे लेकर का आगे 21 पे जो के हमारा 2116 जार था हमने लिख दिया 2121 टो रैक्टिफाइंगे टि या बनेगी परचेश अकाँट डियब की सथ्पेंश परचेज अकाँट डियब की सथी टो र इन्स्वर्द सब्सक्राइब गाले की अब परचेज बॉक का टोटल लिगर के आगे न इस पर लेकर 15-16 के लिघर के आगे है और हमारा बीस का 21 पे लिखर के आगे तो हमारा एंट्री बन जाएगा परचेज अकंट इबट तू सपस्पैंस अकंट नेक्स है goods परचेज फ्रों अमर अमर से goods परचेज किया तो हमने एंट्री क्या कर दे होगी purchase अकंट एप वे टू अमर वर रिकोड़िड 21000 हमने लिग दिया 29 гораздо तो इसका मतलब ऑन्ट्री क्या बनेंगी हैं तो परेज़ां एकाउंटा डनेगे ये हमारी बॉपクाशेज 25 Bono Bi já जाधा भीदिया हमने जाधा लीथ दिया तो हम क्या करेंगे कम करेंगे नेक्स्ट है हमारा 33 क्योशन क्या बोल रहे हैं गूट्स पर्चेस प्रों एक्स एक्स से समान खरीदा है 20 जार रुपए गा तो हमने एंट्री क्या बनी होगी पर्चेस अकाउंट डाइबिट टू एक्स ट्वंटी थाउजन वाज रिकोर्डे इन शेल्स बुग में लिग द बनेगी पर्चेस अकाउंट डाइबिट सेल्स अकाउंट डाइबिट टू एक्स 22 थाउजन थर्टी फोर्ट क्योशन देखना क्या बोला है बुट्स रीटर्न टू राम जिटर्ण फ्रों राम राम से हमारे पास वापिस आ गया तो इसका मतलत सेल्स बेचा होगा बेचा ह तो इसकी एंट्री क्या होगे एंट्री विल विदा सेर्स रिटन हमारा डैबिट होना चीह था नहीं हो तो तो debit करेंगे, purchase return गलती से credit हो गया, तो उसको ठीक करेंगे, और to RAM कितना करेंगे, 14,000 will be the right answer, next, wages paid to Mohan, for erection machine, should be debited to, तो किस में debit होना चाहिए, what will be the right answer, किस में होना चाहिए, machine में होना चाहिए, wages page की है, erection हो, machine, तो entry क्या बनेगी, entry आप लोग, बताओ, अब entry क्या बनेगी, इस दिनीजी भी entry नहीं आती है, तो फिर तो इसका मनला, कहीं ना कहीं, गड़ बड़ी है, next है, sales of typewriter, that has been used in office, should be credited to, sales कर दिया, किसका typewriter, जो कि हमारा office में use होता था, should be credit, credit करेंगे, क्या cash account debit to sales करेंगे, या cash account debit to capital करेंगे, या cash account debit to typewriter करेंगे, तो क्या entry बनेगी, इसकी crediting में क्या होगा, तो क्या होगा, 36 typewriter, entry क्या बनेगे, cash account debit to typewriter, suspense account in trial balance will be entered into, जो sales account, suspense account आता है trial balance में, वो कहाँ पे दिखाया जाएगा, manufacturing account में, profit and loss account में, trading account में, balance sheet में, बताओ जल्दी सी, तो कहाँ पे दिखाया जाता है, suspense account, balance sheet में, next question क्या बोला है, क्या बोला देखो, rupees 1000 received from बहदूर, whose account previously written off as bad debts, should be credited, बहिए 15 रुपे पहले जो हमारा bad debts हो गया था, वो 15 रुपे हमारा बहदूर से मिल गया, तो क्या entry बनाई जाएगी, तो 38 में, क्या answer होगा, तो क्या entry बनाई जाएगी, cash account बेट्ट्स, रीकवर्ड, तो क्राइट क्या किया है, हमने, बेट्ट्स, रीकवर्ड अकाउंट, next 39 में क्या बोला है, देखो, रेंट पेड टू लेंड लोड अमाउंट इक 5,000 वर क्राइटिट टू रेंट अकाउंट, बर रेंट पे किया है, लेंड लोड को 500 रुपेगा वर क्राइटिट टू रेंट अकाउंट, रेंट अकाउंट में हमने क्या कर दिया, क्राइट कर दिया कितने से, 5000 से rectifying entry rent account debit कितने से किया जाएगा तो debit कितने से किया जाएगा तो कितने से कर देंगे 500 debit यह होना चाहिए था यह गलतिस हो गया था दोनों के amount plus करके लिख देंगे 5500 will be the right answer सबसे easy chapter लगता है जिसमें जिसको entry बनानी आती है तो यह chapter आराम से कर जाएगा जिसको entry बनानी नहीं आती और वो फिर उसके लिए तो problem create करेगा यह chapter चाहिए तो इससे easy कोई chapter नहीं है बेर purchase goods from gopal gopal से समान खरीदा है तो हमने entry बनाए हो यह purchase account debit to gopal but while recording in gopal account, gopal account में कितना लिख दिया 6300 लिखना चीक था 3400更ए 앞에 दिया 3800 में में करेंगे कम करेंगे ​​ क्या करेंगे तो कि कितने से ऐकम करेंगे तो बैंड करेंगे 6400-3600 तो राइट पर्चेज गुड्स प्रोम गोपाल गोपाल से समार खरीदा 3600 वट वाज रिकोड़ीड 6300 टू डैबिट ओफ गोपाल के डैबिट में लिख दिया तो रेक्टिफाइंट्री क्या बनेगी गोपाल की सबसे इजी क्योशन तो क्या एंट्री बनेगी इसकी तो कितने से 3600 भी नहीं लिखा और इसका गलती से डैबिट भी लिख दिया तो दोनों का अमाउंट प्लस करके हम क्या कर देंगे हमारा गोपाल अकाउंट क्रेडिट हो जाएगा नेक्स्ट है 3600 लेकिन उसके अकाउंट में कितना ही लिखा 2400 तो इसका मनलें कितना और लिखा जाएगा तो 18 सुर्पय और हम लिख देंगे कि कम लिखा गया तो गलती से चूटी गया तो हमने फिर द्वाल्टी कर देंगे नेक्स्ट लिखो गुड्शोल टू सेथी सेथी को गुल्स ब कितने सो किया जाएगा तो यह किया जाएगा 180 रुपय से नेक्स्ट है एक ब्रीफ केस पर्चेज पूर 800 फोर दसन ओफ पार्टनर वाज डेबिटेट टू जर्नल एक्सपैंसी असी रुपय इन रेक्टिफाइंग ड्रॉइंग्स अकाउंट शूट भी ड्रॉइंग्स अकाउंट कितना होना चाहिए सिंपल सी बात है कितना होना चाहिए 800 रुपय होना चाहिए कि शमसे अकाउंट किस नेचर का अकाउंट क्यों कि हमने ये पता थोड़ी है कि कौनग सी अकाउंट में हमारी गलती पाई जाएगी जर्थ पिर रिरियल आकाउंट का हो च्छी वह नेचर किस नेचर का हो नमिनल अकाउंट का हो तो आंस्वर क्या वोगा any one of these it is easy to deduct than to dash it is easy to deduct क्या पता करना easy है तो क्या पता करना easy है वो आपको बताना है तो errors का पता करना easy है than the fraud fraud करने से ज़्यादा error easily पता चल जाती है errors are undeductive mistakes है initial mistakes है frauds है या uninitial mistakes है तो errors हमारी क्या है uninitial mistakes है तो ये थे हमारे rectification of errors की क्या है questions तो इससे भार question कहीं भी नहीं मिलेगा अगर आपने ये पूरे questions आपने कर लिए, rectify करना सीख लिया तो इससे भार का questions आपको कहीं भी नहीं मिलेंगे clear है बात अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो please like करें, share करें और subscribe the channel for more videos thank you and have a nice day क्या करेंक वीपदर आपको सुथित्टון पहोरे 어떻 N Pizza 犯